नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे अध्याय तीन, खिलौने वाला, जो कि एक कविता है। यह ली गई है कक्षा पाँच, विषय हिंदी, किताब Rimjhim से। हम इस कविता को पढ़ेंगे और अंत में इसके प्रश्न उत्तर भी करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए शुरू करते हैं। वह देखो माँ आज खिलौने वाला फिर से आया है, कई तरह के सुंदर सुंदर नए खिलौने लाया है। हरा हरा तोता पिंजड़े में, गेंद एक पैसे वाली, छोटी सी मोटर गाड़ी है सरसर सरसर चलने वाली। सीटी भी है कई तरह की, कई तरह के सुंदर खेल, चाबी पर देने से भग भग करती चलने वाली रेल। गुड़िया भी है बहुत भली सी, पहने कानों में बाली, छोटा सा टी शर्ट है, छोटे छोटे हैं लोटा थाली। छोटे छोटे धनुष बाण हैं, हैं छोटी छोटी तलवार, नए खिलौने ले लो भैया, जोर जोर वह रहा पुकार। मुन्नू ने गुड़िया ले ली है, मोहन ने मोटर गाड़ी, मचल मचल सरला कहती है माँ से लेने को साड़ी। कभी खिलौने वाला भी माँ क्या साड़ी ले आता है, साड़ी तो वह कपड़े वाला कभी कभी दे जाता है। अम्मा तुमने तो ला करके मुझे दे दिए पैसे चार, कौन खिलौना लेता हूँ मैं, तुम भी मन में करो विचार। तुम सोचोगी मैं ले लूँगा तोता बिल्ली मोटर रेल, पर माँ यह मैं कभी ना लूँगा, ये तो है बच्चों के खेल। मैं तलवार खरीदूंगा माँ, या मैं लूँगा तीर कमान, जंगल में जा किसी ताड़का को मारूंगा राम समान। तपसी यज्ञ करेंगे असुरों को मैं मार भगाऊंगा, यूं ही कुछ दिन करते करते रामचंद्र बन जाऊंगा। यहीं रहूंगा कौशल्या मैं, तुमको यहीं बनाऊंगा, तुम कह दोगी वन जाने को हंसते हंसते जाऊंगा। पर माँ बिना तुम्हारे वन में मैं कैसे रह पाऊंगा, दिन भर घूमूंगा जंगल में लौट कहाँ पर आऊंगा। किससे लूंगा पैसे रूठूंगा तो कौन मना लेगा, कौन प्यार से बिठा गोद में मनचाही चीज़ें देगा। कवि सुभद्रा कुमारी चौहान। तो दोस्तों हमारी ये प्यारी सी कविता यहाँ समाप्त होती है। अब हम करते हैं इसके प्रश्न उत्तर। कविता और तुम, तुम्हें किसी ना किसी बात पर रूठने के मौके तो मिलते ही होंगे। अक्सर तुम किस तरह की बातों पर रूठती हो? उत्तर, जब मम्मी पापा मुझे डांटते हैं या मेरा भाई मुझे टीवी नहीं देखने देता। माँ के अलावा घर में कौन कौन है जो तुम्हें मनाते हैं? उत्तर, माँ के अलावा घर में मेरे पिताजी और दादाजी हैं। दादाजी मुझे बहुत प्यार दुलार देते हैं। हम ऐसे कई त्यौहार मनाते हैं जो बुराई पर अच्छाई की जीत पर बल देते हैं। ऐसे त्योहारों के बारे में और उनसे जुड़ी कहानियों के बारे में पता करके कक्षा में सुनाओ। उत्तर, ऐसे त्योहारों में दशहरा मुख्य है। इस दिन राम ने रावण का वध करके बुराई पर अच्छाई की जीत हासिल की। उस दिन से हर साल यह त्यौहार बड़े धूमधाम से पूरे भारतवर्ष में मनाया जाता है। तुमने रामलीला के ज़रिए या फिर किसी कहानी के ज़रिए रामचंद्र के बारे में जाना समझा होगा। तुम्हें उनकी कौन सी बातें अच्छी लगी? उत्तर, अपने माता पिता के प्रति उनकी आज्ञाकारिता मुझे सबसे अच्छी लगी। इसके अतिरिक्त और भी कई गुण उनमें थे जो मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, जैसे उनका उच्च आदर्श, उनका त्याग, उनका धैर्य, उनकी कर्तव्य परायणता आदि। नीचे दिए गए भाव कविता के जिन पंक्तियों में आए हैं उन्हें छांटो। खिलौने वाला साड़ी नहीं बेचता है। कभी खिलौने वाला भीमा क्या साड़ी ले आता है। खिलौने वाला बच्चों को खिलौने लेने के लिए आवाज़ें लगा रहा है। उत्तर, नए खिलौने ले लो भैया, जोर जोर वह रहा पुकार। मुझे कौन सा खिलौना लेना चाहिए, उसमें माँ की सलाह चाहिए। उत्तर, कौन खिलौने लेता हूँ मैं, तुम भी मन में करो विचार। माँ के बिना कौन मनाएगा और कौन गोद में बिठाएगा। उत्तर, तो कौन मना लेगा, कौन प्यार से बिठा गोद में मनचाही चीज़ें देगा। मूंगफली ले लो मूंगफली, गरम करारी टाइम पास मूंगफली। तुमने फेरी वालों को ऐसी आवाज़ें लगाते ज़रूर सुना होगा। तुम्हारे गली मोहल्ले में ऐसे कौन से फेरी वाले आते हैं और वे किस ढंग से आवाज़ लगाते हैं, उनका अभिनय करके दिखाओ। वे क्या बोलते हैं उसका भी एक संग्रह तैयार करो। उत्तर, कबाड़ी वाला, कबाड़ी, कबाड़ी वाला, रद्दी पेपर वाला, सब्जी वाला। दस का सवा किलो आलू ले लो, हरे भरे टमाटर ले लो, प्याज ले लो। फल वाला, इलाहाबाद का बढ़िया मीठा अमरूद ले लो, सेब संतरा चीकू ले लो। विद्यार्थी इसमें कुछ फेरी वाले का नाम जोड़ सकते हैं, उनका अभिनय वे घर में अपने माता पिता के सामने करें। खेल खिलौने। तुम यहाँ लिखे खिलौनों में से किसे लेना पसंद करोगी, क्यों? गेंद, हवाई जहाज, मोटर गाड़ी, रेलगाड़ी, फिरकी, गुड़िया, बर्तन सेट, धनुष बाण, बल्ला या कुछ और। उत्तर, मैं रेलगाड़ी लेना पसंद करूँगी क्योंकि चलते समय इससे जो छुक छुक की आवाज़ निकलती है वह मुझे बेहद अच्छा लगता है। तुम अपने साथियों के साथ कौन कौन से खेल खेलती हो? उत्तर, मैं अपने साथियों के साथ कबड्डी, लुका छिपी, खो खो, बैडमिंटन आदि खेल खेलती हूँ। खिलौने वाला शब्द संज्ञा में वाला जोड़ने से बना है। नीचे लिखे वाक्यों में रेखांकित हिस्सों को ध्यान से देखो और संज्ञा, क्रिया आदि पहचानो। उत्तर, पान वाले की दुकान आज बंद है। पान वाले में पान संज्ञा है।
मेरी दिल्ली वाली मौसी बस कंडक्टर हैं। दिल्ली वाली में दिल्ली संज्ञा है। महमूद पाँच बजे वाली बस से आएगा। पाँच बजे वाली में पाँच विशेषण है। नंदू को बोलने वाली गुड़िया चाहिए। बोलने वाली में बोलना क्रिया है। दाढ़ी वाला आदमी कहाँ है? दाढ़ी वाला में दाढ़ी संज्ञा है। इस सामान को ऊपर वाले कमरे में रख दो। ऊपर क्रिया विशेषण है। मैं रात वाली गाड़ी से जम्मू जाऊंगी। रात वाली में रात संज्ञा है। तुम्हारी रामलीला। क्या तुमने रामलीला देखी है? रामलीला की किसी एक लघु कहानी को चुनकर कक्षा में अपनी रामलीला प्रस्तुत करो। तो ये आप स्वयं कीजिए। कविता में कथा। इस कविता में तीन नाम राम, कौशल्या और ताड़का आए हैं। क, ये तीनों नाम किस प्रसिद्ध कथा के पात्र हैं? उत्तर, राम, कौशल्या और ताड़का ये तीनों नाम रामायण की प्रसिद्ध कथा के पात्र हैं। यहीं रहूंगा कौशल्या, मैं तुमको यहीं बनाऊंगा। इन पंक्तियों का कथा से क्या संबंध है? उत्तर, बालक स्वयं को राम और अपनी माँ को कौशल्या के रूप में देखता है, लेकिन वह राम की तरह वन जाने को तैयार नहीं है, बल्कि माँ कौशल्या के पास घर में रहना चाहता है। इस कथा के कुछ संदर्भों की बात कविता में हुई है। अपने आसपास पूछकर इनका पता लगाओ। तपसी यज्ञ करेंगे, असुरों को मैं मार भगाऊंगा। तुम कह दोगी वन जाने को हंसते हंसते जाऊंगा। उत्तर, वन में तपस्या करने वाले ऋषि मुनियों को राक्षस परेशान करते हैं, उनकी शांति भंग करते हैं। राम ने उन राक्षसों का वध किया, जिसके बाद से वे फिर से शांतिपूर्वक तपस्या करने लगे। राम ने अपने माता पिता के आदेश पर एक आज्ञाकारी पुत्र की भांति चौदह वर्ष के लिए वन जाना स्वीकार कर लिया। तपसी यज्ञ करेंगे, असुरों को मैं मार भगाऊंगा। अर्थात वन में तपस्या करने वाले ऋषि मुनियों को राक्षस परेशान करते हैं, उनकी शांति भंग करते हैं। राम ने उन राक्षसों का वध किया, जिसके बाद से वे फिर से शांतिपूर्वक तपस्या करने लगे। तो ये पहला है। दूसरा, तुम कह दोगी वन जाने को हंसते हंसते जाऊंगा। अर्थात राम ने अपने माता पिता के आदेश पर एक आज्ञाकारी पुत्र की भांति चौदह वर्ष के लिए वन जाना स्वीकार कर लिया। तो दोस्तों, हमारा अध्याय तीन खिलौने वाला वो समाप्त होता है। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाइए ताकि नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए और बड़ों का आदर कीजिए। धन्यवाद।